नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है RAUNAC और आप देखना शुरू कर चुके हैं Screenwala। यूं तो क्रिसमस 25 दिसंबर को मनाया जाता है, पर श्रीराम राघवन की डिक्शनरी में यह डेट 12 जनवरी को आई है। <laughs> और भाई एक बार को संजू सैमसन का टीम में होना या ना होना समझ में आ सकता है, एक बार को लॉन्ग वीकेंड पे शिमला या मनाली में से कहां जाना है ये सिलेक्ट करना भी समझ में आ सकता है, पर जब मूवी हो श्रीराम राघवन की तो एक सीन के बाद दूसरे सीन में क्या होगा ये किसी को भी नहीं समझ में आ सकता। श्रीराम राघवन की थियरी सिंपल है, स्क्रिप्ट में दिमाग लगाओ, थिएटर में मूवी चलाओ और पैसे बनाओ। अगर कोई है जो आज की डेट में बॉलीवुड का होके भी एकदम हॉलीवुड स्टाइल की मूवी बनाने का दम रखता है तो उस व्यक्ति का नाम है श्रीराम राघवन। जी हाँ, बदलापुर और अंधाधुन की यूथ सक्सेस के बाद merry christmas भी जनता के दिलों और बॉक्स ऑफिस पर धूम मचाने की काबिलियत रखती है। मूवी की कहानी simple yet not so simple है। शुरू करते हैं। कहानी शुरू होती है कटरीना कैफ और उनकी बेटी से, जहां वो एक रेस्टोरेंट में एक आदमी से मिलने जाती हैं क्रिसमस ईव पर। वहां उनकी मुलाकात हो जाती है इस मूवी के रियल स्टार विजय सेतुपति से। दोनों बाद में कटरीना के घर जाते हैं तो वहां कटरीना के हस्बैंड की लाश मिलती है। अब क्या वो मर्डर है या सुसाइड? क्या कटरीना इसमें खुद इन्वॉल्व है या विजय सेतुपति का कोई पास्ट है? बस इसी प्लॉट के अराउंड ये मूवी रिवॉल्व करती है, घूमती है। पर ऐसा घूमती है, ऐसा रिवॉल्व करती है कि इतना तो टाइगर श्रॉफ अपनी हर पिक्चर में भी नहीं करते होंगे। हर एक सीन में आपको लगता है कि आप मूवी समझ गए हैं और फिर वहीं पर एक और ट्विस्ट आपका इंतजार कर रहा होता है और अचानक से सब कुछ घूम जाता है। विजय सेतुपति की नेचुरल एक्टिंग और कटरीना की फॉर अ चेंज कमाल की एक्टिंग की वजह से इस मूवी में और जान आ जाती है। इस मूवी में श्रीराम राघवन की फेवरेट Radhika Apte और कभी ना बुढ़े होने वाले अनिल कपूर के भाई Sanjay Kapoor ने भी एज अ सपोर्टिंग रोल इस मूवी में बखूबी अच्छा रोल निभाया है। श्रीराम जी की डायरेक्शन से एक बात तो क्लियर हो जाती है कि उन्हें एक्टर से अच्छी एक्टिंग निकलवाने की कला आती है। जब वो वरुण धवन से बदलापुर में इतना अच्छा काम करवा सकते हैं तो यहां तो फिर भी विजय सेतुपति थे, जो कि इस मूवी को चलाने की और आईएमडीबी रेटिंग 8 दिलाने की बड़ी वजह है। उनका किरदार, उनका कैरेक्टर आपको मूवी में हमेशा बांध के रखता है, पर इसके बावजूद कहीं ना कहीं फिल्म कई हिस्सों में आपको थोड़ी सी ड्रैगी लग सकती है, थोड़ी सी खींची हुई लग सकती है, बट जहां आपका इंटरेस्ट छूटा वहीं ट्विस्ट की एंट्री हो जाती है। और जितनी कमाल मूवी की स्क्रिप्ट है उतना ही कमाल इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर भी है, जो कि पूरे तरीके से इस मूवी को बढ़िया फ्लेवर देता है और जस्टिस देता है। विजय सेतुपति और कटरीना कैफ की केमिस्ट्री कमाल की है, देखकर लगता ही नहीं कि इन दोनों की पहली फिल्म है। मतलब जहां एक तरफ इनकी एक्टिंग बढ़िया लग रही है, जोड़ी बढ़िया लग रही है, वहीं दोनों की हिंदी बोलने का तरीका हेलो इसलिए हो सकता है कि ये मूवी के लिए आपको किसी को अपने साथ में ले जाना पड़े, जिससे अगर एक आध डायलॉग आप मिस कर जाएं या समझ ना पाएं या भूल जाएं तो आपको बगल में जो बैठा है आपके साथ उससे एक बार कंफर्म करना पड़े कि ये क्या बोला, क्या बोला, क्या बोला, क्या बोला।
कैजुअल है।
इस फिल्म का एक भी सीन मिस मत करना, क्योंकि एक भी सीन मिस करने का मतलब है जैसे पूरी फिल्म को पीछे छोड़ देना है ना। इसलिए इंटरवल खत्म होने से पहले भी ना तो टाइम से आ जाना, दो पांच मिनट पहले ही आके अपनी सीट पकड़ लेना। बाकी एंड में, मूवी के एंड का जो ट्विस्ट है वहां तक आते आते तो शायद आपको पॉपकॉर्न तक खाने का समय ना मिले, क्या समझे। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं करते हैं समाप्त। जाने से पहले Screenwala को सब्सक्राइब करके जाइएगा। मूवी देख चुके हैं और कैसी लगी या फिर देखने वाले हैं, जो भी हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को जरूर लाइक करिएगा। Thank you for watching. जल्दी मिलते हैं एक और जबरदस्त वीडियो के साथ यहीं पर। जय हिंद, जय भारत।